दोस्तों, अगर आप Turnip App Se Live Stream कर रहे हैं और आपकी Livestream 20 से 30 मिनट के बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो रही है कुछ इस तरीके से, तो जो मैं सेटिंग्स बता रहा हूं उनको आप अपने मोबाइल में कर लीजिए। आपकी Livestream कभी भी लैग नहीं होगी और आप अपनी Livestream को एचडी क्वालिटी में भी आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए जो मैं बता रहा हूं उसको ध्यान से देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने Turnip App को ओपन कर लेना है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, फिर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और यहाँ पर साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद साइन विद जीमेल आएगा। यहाँ पे जिस भी जीमेल आईडी से आप साइन अप करना चाहते हैं उससे कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आईडी यूट्यूब अकाउंट वाली ही हो। और आप कुछ इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पर जो भी चीज़ आए उसको स्किप कर देना है और फिर नीचे स्ट्रीम नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे सेटअप स्ट्रीम पे क्लिक कर देना है। फिर मोर गेम पे क्लिक करना है। जिस भी ऐप की आप स्ट्रीम करना चाहते हैं उस ऐप को आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको दिखाने के लिए इंस्टाग्राम अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर लैंग्वेज के ऑप्शन पर अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। मैंने यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट कर लिया है, नेक्स्ट कर दिया है। फिर यहाँ पे स्ट्रीम टाइटल, डिस्क्रिप्शन और थंबनेल लगाने के लिए आएगा, लेकिन दोस्तों जो मैं बताने वाला हूँ उसमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए यहाँ पर नेक्स्ट स्ट्रीम कर देना है। अब स्ट्रीम क्वालिटी में सबसे ऊपर स्ट्रीम क्वालिटी सेलेक्ट कर लेनी है, जिस भी क्वालिटी पर आप अपनी स्ट्रीम करना चाहते हैं। फिर प्राइवेट स्ट्रीम ऑफ वाले टिक को अनटिक ही रहने देना है और यहाँ पर स्ट्रीम मोड के ऑप्शन में लैंडस्केप या पोर्ट्रेट जो भी आप करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ पे लैंडस्केप सिलेक्ट कर ली है। अब थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे स्ट्रीम ऑन वाले ऑप्शन में यूट्यूब, फेसबुक और ट्विच के टिक को अनटिक ही रहने देना है और नीचे कस्टम आरटीएमपी वाले टिक को ऑन कर देना है और फिर एडिट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से खुलेगा, जहां पे R T M P U R L और स्ट्रीम की डालने के लिए बोलेगा। तो दोस्तों, अब हमें अपनी Turnip App की स्क्रीन को मिनिमाइज कर देना है और गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम में दोस्तों आप अपनी यूट्यूब अकाउंट को लॉगिन कर लीजिए और ऊपर एक वीडियो का ऑप्शन दिखेगा जिसमें प्लस का आइकन बना होगा, उस पर क्लिक करने पर गो लाइव का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देना है।
उस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से खुलेगा। थोड़ा सा वेट करना है और लेफ़्ट साइड में आपको सबसे नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से खुलेगा और यहाँ पर शेड्यूल स्ट्रीम पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से खुलेगा, इसमें क्रिएट न्यू पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपना टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कैटेगरी सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों मैं अपना टाइटल, क्योंकि मैंने इंस्टाग्राम स्टार्ट किया था तो मैं एज एग्जांपल अपना टाइटल इंस्टाग्राम लिख दे रहा हूँ यहाँ पर। और फिर नीचे डिस्क्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर दोस्तों आप अपनी डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं जो भी लिखना चाहते हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर how do you want to go live, तो यहाँ पर स्ट्रीम सॉफ्टवेयर पर ही क्लिक रहने देना है। उसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पर थंबनेल चूज कर सकते हैं आप जो भी थंबनेल लगाना चाहते हैं। फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे, यहाँ पर जिस भी प्लेलिस्ट में आप अपनी Livestream को डालना चाहते हैं उस प्लेलिस्ट को सेलेक्ट कर लेना है। और थोड़ा सा और नीचे आने पर यहाँ पर आपको no it's not made for kids वाले ऑप्शन पर ही टिक रहने देना है। उसके बाद शो मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर यहाँ पर आपको टैग डालने के लिए आएगा। अगर आप यहाँ पर टैग डालना चाहते हैं तो अपने टैग यहाँ पर डाल सकते हैं। और उसके नीचे आपको स्ट्रीम लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप अपनी जो भी लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है और फिर कुछ इस तरीके से आएगा। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो ये पेज खुलेगा, अदरवाइज अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं है तो ये पेज नहीं आएगा। और अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो यहाँ पर मोनेटाइजेशन में ऑफ को ऑन कर देना है और डन कर देना है और फिर नेक्स्ट कर देना है। अब ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जैसा है वैसे ही रहने देना है और नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद इस तरीके से आ जाएगा। अगर आप अपनी स्ट्रीम को प्राइवेट रखना चाहते हैं तो प्राइवेट रख सकते हैं, अगर अनलिस्टेड रखना चाहते हैं तो अनलिस्टेड रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे पब्लिक पे क्लिक किया है। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा शेड्यूल का। यहाँ पर दोस्तों आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी डेट को आप स्ट्रीम अपनी दिखाना चाहते हैं। और दोस्तों टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी टाइम पर आप अपनी स्ट्रीम को पब्लिकली शो करना चाहते हैं। अब दोस्तों कुछ नहीं करना, सीधे नीचे आके डन कर देना है। दोस्तों डन करने के बाद इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों स्ट्रीम की और R T M P U R L दिख जाएगा। और अब यहाँ से स्ट्रीम की कॉपी कर लेनी है। स्ट्रीम की कॉपी करने के बाद मिनिमाइज करना है और अपने Turnip ऐप पे जाना है।
और यहाँ पर स्ट्रीम की को पेस्ट कर देना है। अब वापस स्टूडियो पे जाना है और R T M P U R L को कॉपी कर लेना है। R T M P U R L copy करने के बाद वापस Turnip ऐप पे आना है और यहाँ पर R T M P U R L paste कर देना है और नीचे ऐड लिंक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और सिंपली नेक्स्ट स्ट्रीम प्रीव्यू कर देना है। उसके बाद यहाँ जो भी परमिशन मांगता है उसको ओके कर देना है और स्टार्ट स्ट्रीमिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर स्टार्ट नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और अब आप जो भी ऐप आपने सेलेक्ट किया था उस ऐप पे आप डायरेक्ट पहुंच जाएंगे। अब जैसे ही आप Turnip के प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपकी स्ट्रीम लाइव हो जाएगी। दोस्तों आपको बता दूं, ये सारी प्रोसेस करने से पहले आप अपने मोबाइल में जो भी अदर ऐप्स हैं उनको फोर्स स्टॉप कर देना है, क्योंकि आप यहां पर जो भी काम करेंगे स्क्रीन पर वो सारा आपकी Livestream पे दिखाई देगा। और गूगल क्रोम के यूट्यूब स्टूडियो के इस पेज से आप और भी बहुत सारी सेटिंग्स कर सकते हैं, जिससे कि आपकी स्ट्रीम और भी अच्छे तरीके से वर्क करेगी और बिल्कुल लैग नहीं करेगी, ना ही इसका फ्रेम रेट डाउन होगा। और दोस्तों जब भी आपको स्ट्रीम को बंद करना है सिंपली Turnip ऐप के लोगों पे क्लिक करना है और नीचे रेड वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और स्टॉप स्ट्रीमिंग कर देना है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।